नमस्कार, मैं खुशी और आप देख रहे हैं RPS समाचार। आइए रुक करते हैं आज की बड़ी खबर की ओर।
सबसे ठंडा रहा साल का आखिरी दिन। वर्ष 2023 का आखिरी दिन सबसे ठंडा रहा। इस सीजन में पहली बार अधिकतम तापमान 18 डिग्री पर पहुँच गया। तापमान में 2 डिग्री सेल्सियस की गिरावट आने से गलन बढ़ गई और बच्चों और बुजुर्गों को ठंड से परेशानी का सामना करना पड़ा। पिछले 24 घंटे में अधिकतम तापमान में जहाँ 2 डिग्री गिरावट आई, जिससे लोगों को कड़ाके की ठंड का एहसास हुआ। शनिवार को अधिकतम तापमान 20 डिग्री सेल्सियस था, वहीं रविवार को ये गिरकर 18 डिग्री पर पहुँच गया। वहीं न्यूनतम तापमान 7 डिग्री सेल्सियस ही रहा। शनिवार रात को तो मौसम साफ रहा, लेकिन रविवार सुबह कोहरे का प्रकोप बढ़ गया। सुबह 10 बजे तक जनपद कोहरे की चपेट में रहा। इसके बाद मौसम खुला और धूप निकली, लेकिन तेजी न होने से लोगों को ठंड से निजात नहीं मिल सकी। वहीं पाँच किलोमीटर प्रति घंटे की रफ्तार से चली हवाओं से ठंड ने लोगों को बेहाल कर दिया। सूर्यास्त के बाद ठंड और बढ़ गई, जिससे लोग जल्दी काम धंधा निपटाकर घरों को रवाना हो गए। आग के आसपास ही बैठे रहे लोग। हवाओं के कारण गलन बढ़ गई, जिस कारण जिसको जहाँ भी आग जलते दिखी वहीं पर रुककर खुद को गर्म करने से न रोक सका। घरों में भी पूरे दिन ब्लोअर चलते रहे। ग्रामीण इलाकों में भी लोग आग जलाए हाथ पैर सेंकते रहे। बुजुर्ग व बच्चे ब्लोअर के आसपास ही बैठे रहे। शाम ढलते ही ठंड का प्रकोप अचानक और बढ़ गया।
खबरों में अब तक के लिए बस इतना ही। फिर होगी आपसे मुलाकात ऐसी ही एक और बड़ी खबर के साथ। तब तक के लिए नमस्कार और देखते रहिए RPS समाचार। ऐसे ही लेटेस्ट अपडेट्स के लिए हमारे चैनल RPS समाचार को सब्सक्राइब करें और तुरंत नोटिफिकेशन पाने के लिए बेल आइकन प्रेस करना ना भूलें। अगर आपको हमारी खबर पसंद आई हो तो इसे ज्यादा से ज्यादा लोगों तक जरूर पहुंचाएँ।
हमारे वीडियो को लाइक कर चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। इस वीडियो के बारे में आपकी क्या राय है, कमेंट सेक्शन में जरूर।